Namaskar doston, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian Navy के LHD शिप्स के बारे में। तो देखिए दोस्तों, Indian Navy ने सबसे पहले जो चार LHD हैं उनके लिए एक RFI को जारी किया था, लेकिन बाद में बजट का जो इशू है वो सामने आया था, तो उसके कारण उसे केवल दो तक ही यहाँ पर सीमित कर दिया गया था कि हम केवल यहाँ पर दो जो LHD है उनको यहाँ पर खरीदेंगे। लेकिन बाद में जो रिलायंस शिपयार्ड है उनके बैंकरप्ट होने के बाद जो ये RFI है इसको बिल्कुल ही यहाँ पर कैंसिल कर दिया गया था। लेकिन उसके बाद आप सबको पता है कि इस साल का जो डिफेंस बजट आया है तो उसमें जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है तो उसमें इकतालीस परसेंट का जो शेयर है वो Indian Navy को मिला है, जो कि तीनों सेनाओं में सबसे ज़्यादा Indian Navy के पास है। यानी कि उनके बजट में आप कह सकते हैं कि इकतालीस परसेंट का जो जंप है वो आया है। तो दोस्तों आज से तकरीबन पाँच महीने पहले दोबारा से एक और जो RFI है उसको यहाँ पर जारी किया गया है और जहाँ पर दो के बजाय अब दोबारा से जो चार LPD है उनको रखा गया है। लेकिन Indian Navy की जो रिक्वायरमेंट है वो ऑलमोस्ट यहाँ पर LHD की है। आप कह सकते हैं कि हम LPD के नाम पर जो LHD है उनको एक्वायर करने वाले हैं। तो सबसे पहले इनके बीच जो मेनली डिफरेंस होते हैं उनको हम जान लेते हैं, जैसे कि LHA, LHD और साथ में LHD और LPD के बीच क्या-क्या अंतर देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं LHD, LHA के बारे में। तो देखिए दोस्तों, ये दोनों शिप ऑलमोस्ट यहाँ पर सेम होते हैं। इन्हें मिनी एयरक्राफ्ट कैरियर भी कहा जाता है और बहुत से दुनिया के जो देश हैं वे एयरक्राफ्ट कैरियर को अफोर्ड नहीं कर सकते, तो उसके बजाय वे जो LHD और साथ में LHA है इनको यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए दोस्तों, इन्हें असोल्ट शिप की कैटेगरी में रखा जाता है क्योंकि हेलीकॉप्टर के साथ इनके ऊपर जो शॉर्ट टेक ऑफ और साथ में वर्टिकल लैंडिंग एयरक्राफ्ट होते हैं उन्हें भी इनसे ऑपरेट किया जा सकता है, जैसे कि अमेरिकन F thirty five B हो गए। तो दोस्तों इन्हें हम Helicopter carrier कहते हैं। इसके बाद आते हैं LPD। तो देखिए दोस्तों, जो LPD होते हैं ये ट्रांसपोर्ट डॉक होते हैं, तो इनका इस्तेमाल मेनली ट्रांसपोर्टेशन के लिए किया जाता है और ये अपने साथ टैंक्स, नेवल बोट्स और साथ में जो ट्रूप्स होते हैं उनको एक बड़े नंबर में कैरी करने में सक्षम होते हैं। तो इनका इस्तेमाल यहाँ पर जो आइलैंड है उनके ऊपर कब्जे के लिए भी किया जाता है और उस सब के रोल के लिए ये सबसे अच्छे हथियार के तौर पर सामने आते हैं, क्योंकि ये अपने साथ जो हेलीकॉप्टर्स है उनको भी लेकर के चलते हैं और वर्टिकल टेक ऑफ और साथ में जो लैंडिंग वाले फाइटर जेट हैं उनको भी ये अपने साथ यहाँ पर कैरी कर सकते हैं और इनसे जो असोल्ट व्हीकल है उनको भी ऑपरेट किया जा सकता है। तो दोस्तों इसके बाद आते हैं LHD। तो देखिए दोस्तों, ये एक मिशन के दौरान या फिर किसी भी ऑपरेशन के दौरान एक सपोर्ट शिप के तौर पर काम करते हैं, जहां पर मान लीजिए कहीं पर ऑपरेशन हो रहा है तो इनसे जो सप्लाई लेने का काम है वो भी किया जा सकता है, साथ में जो हेलीकॉप्टर हैं वे इनके ऊपर लैंड भी कर सकते हैं, यानी कि ये एक सपोर्ट शिप के तौर पर काम करते हैं। और अगर आप अब बात करते हैं Indian Navy की जो फ्यूचर की शिप होंगी उनके बारे में, तो देखिए दोस्तों, जो RFI जारी की गई है तो Indian Navy ने उसमें मांगे तो LPD है, लेकिन उसमें जो फीचर्स और साथ में जो रिक्वायरमेंट रखी गई है वो ऑलमोस्ट LHD या फिर LHA की ही है। तो मैं आप सबको जो RFI में जो डिमांड्स रखी गई है उनकी जो इमेजेस है वो भी दिखाता चलूंगा और साथ में जो यहाँ पर स्पेसिफिकेशंस मांगी गई है उनके बारे में भी बताता चलूंगा। तो देखिए दोस्तों, ये जो यहाँ पर शिप की रिक्वायरमेंट है ये अपने साथ छः जो मेन बैटल टैंक है उनको कैरी करने में सक्षम होने चाहिए, साथ में जो बीस इन्फेंट्री व्हीकल हैं वो भी इनसे ऑपरेट होने चाहिए और लगभग चालीस से लेकर के जो साठ ट्रक हैं उसे ये अपने साथ कैरी करने में सक्षम होने चाहिए। इनका इस्तेमाल मेनली जो आइलैंड है वहां पर कब्जे के लिए या फिर जो जगह खाली करानी है तो वहां पर इनका इस्तेमाल किया जाएगा। और यहाँ पर ये जो छह टैंक्स की बात की गई है तो इनमें से हर एक टैंक का जो मैक्सिमम वेट है वो यहाँ पर बावन टन यानी कि बयालीस टन तक हो सकता है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा हैवी टैंक्स की भी यहाँ पर डिमांड रखी गई है। और ये अपने साथ लगभग बारह जो स्पेशल ऑपरेशन हेलीकॉप्टर है उन्हें ये अपने साथ कैरी करने में सक्षम होंगे। और इस सब के अलावा जो दो हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर हैं वे भी इनके ऊपर आने चाहिए और साथ में जो दो यहाँ पर दो एन एस यू ए एस की डिमांड है वो भी यहाँ पर रखी गई है। तो दोस्तों यानी कि ये अपने साथ टोटल जो सोलह हेलीकॉप्टर हैं उसे ले जाने में सक्षम होंगे। और ये जो दो हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर होंगे तो इनका जो मैक्सिमम टेक ऑफ वेट है वो यहाँ पर चालीस टन तक भी हो सकता है, यानी कि इनके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा हैवी क्लास के जो हेलीकॉप्टर है उनका इस्तेमाल किया जा सकता होगा। तो इसके बाद जो यूएवी है और साथ में जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है और अनमैंड की जो खूबियां हैं वो भी इस शिप में डिमांड के तौर पर रखी गई है। तो इसके बाद अगर हम बात करें इसकी सबसे ज़्यादा खास बात की तो वो है इसमें दो हैंगर लिफ्ट होगी जिनका जो साइज है वो हमारे आईएनएस विक्रांत जो कि एक एयरक्राफ्ट कैरियर है तो उसकी जो लिफ्ट है उससे भी यहाँ पर बड़ा होगा। तो दोस्तों यानी कि यहाँ से जो बड़े साइज के जो एयरक्राफ्ट या फिर हेलीकॉप्टर हैं वे भी ऑपरेट हो सकेंगे। तो इसके बाद इस शिप की जो लेंथ है वो यहाँ पर लगभग दो सौ मीटर के आसपास बताई गई है। तो इस सब के साथ इसका जो डिस्प्लेसमेंट है, देखिए दोस्तों जो RFI है उसमें अभी के लिए यहाँ पर नहीं बताया गया है, लेकिन जिस तरह की रिक्वायरमेंट है हो सकता है कि वो पैंतीस हज़ार से लेकर के चालीस हज़ार टन के बीच हो, क्योंकि जो LPDs होते हैं उनका जो मैक्सिमम वेट होता है वो लगभग यहाँ पर पच्चीस हज़ार टन के आसपास होता है। लेकिन यहाँ पर इनका जो डिस्प्लेसमेंट है या फिर इनकी जो आवश्यकता है वो ऑलमोस्ट एक LHD के आसपास ही होगी। तो इसके बाद ये लगभग अपने साथ नौ सौ से ज़्यादा जो ट्रुप्स है उनको यहाँ पर कैरी करने में सक्षम होगा। इसके बाद अगर आप बात करें इसके वेपन्स की तो देखिए दोस्तों भविष्य के लिए इसमें जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है तो उनके लिए भी एक रूम को छोड़ा जाएगा ताकि उनको भी आने वाले समय में यहाँ पर इंटीग्रेट किया जा सके। तो इसके बाद यहाँ पर ये अपने साथ लगभग जो 32 V L S R SAM मिसाइलें हैं उनको कैरी करने में सक्षम होगा, जिसे हम पहले से ही यहाँ पर बना चुके हैं। इसके बाद यहाँ पर सी I W S के लिए यानी कि क्लोजिंग वेपन सिस्टम के लिए इसमें चार जो ए के छह सौ तीस सिस्टम है उनका इस्तेमाल किया जाएगा। साथ में ये अपने साथ 16 जो सरफेस टू सरफेस मिसाइलें हैं उन्हें भी कैरी करने में सक्षम होंगे और यहाँ पर जो चार चैफ हैं वे भी होंगे और अंडर वाटर जो ड्रोन है उनको भी ये अपने साथ कैरी करने में सक्षम होने चाहिए। तो इस तरह की जो रिक्वायरमेंट है वो भी यहाँ पर बताई गई है। इसके बाद अगर आप इनके डिस्प्लेसमेंट को देखते हैं तो उसके हिसाब से आप इनको दुनिया के सबसे बड़े LPD शिप मान सकते हैं, यानी कि आप कह सकते हैं कि हम LPD के नाम पर LHD को एक्वायर करने वाले हैं। तो इसके बाद अगर आप बात करें इसके रडार एंड एवियोनिक्स की, तो देखिए दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के लिए इसमें ई और एफ बैंड के जो combined air and surface surveillance radar है उनका इस्तेमाल किया जाएगा। थ्री डी सी और साथ में डी बैंड जो एयर और सरफेस सर्विलांस रडार है उनका भी इस्तेमाल किया जाएगा और इसमें एक electro optical I R S T system भी होगा, यानी कि infrared search and track system. तो दोस्तों इसके बाद अगर आप बात करें इसकी टाइमलाइन की कि ये कब तक हमको मिलेंगे और साथ में कब तक ये जो प्रोजेक्ट है ये कंप्लीट होगा, तो दोस्तों देखिए अभी के लिए जो RFI है उसको यहाँ पर जारी किया गया है। तो जब इसकी आरएफपी आ जाएगी तो वहाँ से काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं वो क्लियर होंगी, साथ में इनकी जो स्पेसिफिकेशंस है वे और ज़्यादा यहाँ पर क्लियर होंगी, जो इनका डिज़ाइन है वो और ज़्यादा क्लियर हो सकेगा। तो इसकी अभी के लिए जो RFI है वो भारत के जो सारे रजिस्टर्ड शिपयार्ड है उनको भेजी गई है। तो उनको अब अपना जो डिज़ाइन है वो यहाँ पर सामने रखना होगा, जिसमें जो मॉडल्स वगैरह हैं वे भी उनको यहाँ पर दिखाने पड़ेंगे। और इसके बाद जो फिजिबिलिटी स्टडीज़ है उनके ऊपर भी यहाँ पर ध्यान दिया जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर Indian Navy की आवश्यकता ये है कि ये जब डील साइन होगी तो उसके पाँच साल के अंदर यानी कि साठ महीने के अंदर उनको अपना जो पहला शिप है वो उनको मिल जाना चाहिए। तो इसके बाद जैसे ही वो शिप मिलेगा तो उसके हर एक साल के बाद उनको अपना नया जो LPD या फिर आप LHD कह सकते हैं तो उस शिप की जो डिलीवरी है वो उनको चाहिए। तो टोटल आप कह सकते हैं कि ये जो प्रोजेक्ट है ये लगभग नौ साल का होने वाला है। तो अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो ये लगभग 2030 से लेकर के 2032 तक यहाँ पर कंप्लीट हो सकता है। तो इसके बाद अगर आप बात करें इनकी कॉस्ट की तो देखिए दोस्तों ये जस्ट एक एस्टिमेट है, आप इसको करेक्ट नहीं मानिएगा। हो सकता है कि अगर आप कहीं और चेक करेंगे तो ये कम या फिर ज़्यादा भी हो सकती है। तो जो एस्टिमेट है वो ढाई से लेकर के तीन बिलियन यूएस डॉलर के आसपास हो सकता है। तो इस सब के अलावा अगर आप बात करें क्या भारत अब भी किसी LPD शिप को इस्तेमाल करता है, तो देखिए दोस्तों भारत एक और जो LPD शिप है उससे पहले से ही इस्तेमाल करता है, जिसका जो डिस्प्लेसमेंट है वो 16,000 से लेकर के 17,000 टन के आसपास है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और साथ में यहाँ पर जो चीज़ें और जो आपके डाउट्स हैं वे भी क्लियर हुए होंगे।
तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। इसी के कारण मैं वीडियो के बीच में नहीं बोलता हूं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आप किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं उसके ऊपर वीडियो जरूर से बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा, धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा, धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना।